So, hello दोस्तो, कैसो आप? दोस्तो, आज के डिट में Scam कॉल से बचना उतना ही जूरूरी हो गया है जितना की कॉरोनाविरिस से जिएाँ, जैसे कि अभी के डिट में जैसे कि आपके फोन पर कॉल आएगा और उधर से अगला जो इसका मर है 10,000 जो भी है वो अकाउंट से गयब हो जाएंगे यही नहीं सिर्फ कॉल उठाने पर हो जा रहा है मतलब कि आपके फोन पर कॉल आएगा उस कॉल को आपने रिसीव कर लिया ना खत्म अकाउंट पुरी तरह से साफ हो जाएगा तो बहुत ही अजीब अजीब बहुत ही खतरनाक खतरनाक जो वो जो स्कैम आया है तो उन सभी स्कैम से आपको बचना कैसे है स्कैम कॉल से कैसे आपको बचना है सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा जरूर सीख लीजेगा और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को share कीजिएगा अपने friends family के पास तो चलिए भीना time waste किये करते हैं वीडियो को start मेरा में सत्यम और आप देख रहा है technical expert बाबा YouTube channel तो यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है ना सबसे पहले आपको अपना call dialer open कर लेना है call dialer मैंने यहाँ पर open कर लिया अब यहाँ पर क्या करना है जैसे कि यहाँ पर आपको एक three dots मिलेगा यहाँ पर देख रहा है ना three dots पर आपको click कर दना है अब यहाँ पर आपको एक setting मिल जाएगा setting आपको open कर लेना है दोस्तो अगर आपको यह वीडियो जड़ा सा भी helpful लगा जोड़ा सा भी पसंद आएगा प्लीज वीडियो को एक like जरूर कीजेगा चैनल को subscribe करकर bell icon को दबालीजेगा comment section में आप मुझे जरूर बताएगा कि क्या आपके साथ ऐसा कभी scam हुआ है या फिर नहीं ओके तो अब यहाँ पर आपको क्या करना है आपको एक option मिलेगा caller ID and spam protection यहाँ पर देख रहे हैं ना simple आपको इससे on कर लेना है इससे यहाँ से आपको on कर लेना है on करने के बाद अगर आपके phone पर कोई भी scam call आएगा कोई भी fraud call आएगा पढ़ने भी नहीं आएगा जिनको पढ़ने नहीं आता है फोन उन चलान नहीं आता है उनको भी पता चल जाएगा कि हाँ यह spam call है जैसे कि आपका जो screen red हो जाएगा तो आपको तो पता चली जाएगा है ना तो इसी तरह से आप जो वो सेटिंग जानकर काफी अच्छा लगा हो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कर दिजे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे मिलते अगले ऐसे कोई वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद एंड टेक कियर